नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel जयश्री क्लास में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम चैप्टर दो से महत्वपूर्ण टॉपिक, महत्वपूर्ण क्वेश्चन, अनिषेक फल किसे कहते हैं, अनेक अनिषेक जनन क्या है, इन बारे में चर्चा करेंगे। दोस्तों, हम चलते हैं टॉपिक को। इसके पहले बता दें कि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, प्लीज बेल आइकन दबा लीजिए आपको, ताकि समय समय पर वीडियो की नोटिफिकेशन प्राप्त होते रहें। तो चलते हैं हम अपने टॉपिक की ओर। अनिषेक फल किसे कहते हैं? मतलब पहले क्वेश्चन से समझ में आता है, अनिषेक फल किसे कहते हैं। अनिषेक मतलब बिना निषेचन, अनिषेचन, बिना निषेचन फल किसे कहते हैं, क्या होता है। ऐसे फल जो बिना निषेचन से के बनते हैं उन्हें हम अनिषेक जनक फल कहलाता है या कहते हैं। सिंपल तरीके से अनिषेच, इससे रिलेट करते हैं हम। अनिषेच, अ से हो गया ना होने वाला, और निषेचन, निषेचन, ठीक, अनिषेचन मतलब जो जिस जिस फल में या जिस पौधे पुष्प में निषेचन की क्रिया ना होती हो वह अनिषेचन कहलाता है या अनिषेक फल जनक कहलाता है। ऐसे फल जो बिना निषेचन के बनते हैं उन्हें हम अनिषेक जनक फल कहते हैं। केला का पौधा, केला का फल है, उसमें निषेचन क्रिया नहीं होती है, सिंपल है। और पपीता का भी फल है, उस पुष्प में निषेचन की क्रिया नहीं होती है। चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अनिषेक जनन क्या है, इसके प्रकार को समझते हैं, ठीक है। ऐसा जनन जिसमें अनिषेचित अंड द्वारा भ्रूण का निर्माण हो जाए उन्हें हम अनिषेक जनन कहलाता है। इसको हम पहले ही समझ चुके हैं कि अनिषेक फल किसे कहते हैं। तो ऐसा जनन जिसमें अनिषेचित अंड द्वारा, मतलब बिना निषेचन के ही पश्चात अंड का भ्रूण में निर्माण हो जाए उसे हम अनिषेक जनन कहते हैं। मतलब जिसमें निषेचन क्रिया नहीं होती है और वह अंड द्वारा भ्रूण का निर्माण कर लेता है, इसी को हम अनिषेक जनन कहते हैं, या अनिषेक मतलब जनन की क्रिया हो जाती है। अब इसके हम प्रकार समझते हैं कितने प्रकार की ये होते हैं, ठीक है। अब ये क्या दो प्रकार के होते हैं, एक अगुणित होते हैं और एक दो गुणित होते हैं, ठीक है। अब अगुणित में होता है वन एक्स, दो गुणित में होता है टू एक्स। अब देखिए इसको समझते हैं हम। इसमें अगुणित अंड के से भ्रूण बनता है, जैसे केला का पौधा, ठीक है। इसमें नर हो या मादा एक ही गुण होते हैं, मतलब एक ही एक के माध्यम से अगुण के अगुण के माध्यम से वह भ्रूण बनता है। जैसे केला, ठीक है, केला का है जिसमें ए, जैसे नर हो पुष्प या मादा हो, वह ए, ए, मतलब जनन के ए, क्रिया करके वह भ्रूण का निर्माण कर लेता है। वैसे हम द्विगुणित में देखते हैं, इसमें द्विगुणित द्विगुणित अंड से भ्रूण बनता है, ठीक है। इसमें नर और मादा दोनों उपलब्ध होते हैं एक ही पौधे एक ही पुष्प में, और वह बिना निषेचन की क्रिया से ही वो दोनों भ्रूण का निर्माण कर लेते हैं। जैसे उदाहरण के लिए पपीता का पौधा, ठीक है, इसको हम समझते हैं सही तरीके से। इसमें बने हुए बीज रहित फल बनते हैं, सिंपल है। इसमें जो केला है बीज रहित फल बनते हैं, जैसे इसमें बने हुए बीज रहित फल बनते हैं जो कि खाने में गूदेदार व स्वादिष्ट एवं मीठेदार होते हैं। पपीता के यहाँ पर ले लीजिए कि वह बीज रहित फल होता है और खाने में गूदेदार स्वादिष्ट भी होते हैं और मीठेदार भी फल होते हैं। धन्यवाद दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल।